Hello everyone, welcome to PCS Saarthi. और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा जनरल स्टडीज़ का सेट नंबर सिक्स। I hope जो है ऑलरेडी आप लोगों ने पहले के जो सेट हैं वो ऑलरेडी डिस्कस जो मैंने किए हैं आप लोगों के साथ वो पढ़ भी लिए होंगे। और बहुत सारी चीज़ें दिमाग में है, मैंने आप लोगों को बताया था जो सैटरडे से, ठीक है, या सैटरडे या मंडे से एक तो आपकी जो थियरी क्लासेस हैं वो भी स्टार्ट हो जाएंगी। मैं कोशिश करूंगा मंडे से क्लास लेने की, ठीक है, क्योंकि सैटरडे संडे भी थोड़ा सा कहीं ना कहीं इधर उधर हो जाता है। तो मंडे से थियरी क्लासेस हम स्टार्ट करेंगे, नंबर वन। और दूसरी बात यहाँ पे ये आती है कि जो इस क्लास में मैं पहले आपसे question of the day discuss करता था, तो वो भी मैं मंडे से स्टार्ट करूँगा। मैं मैं आपको एक चीज़ बताता बता देता हूँ, मैं हमेशा आप जब भी आपको चीज़ बताता हूँ ना कि हाँ हम ऐसे करने वाले हैं, ऐसे करने वाले हैं, मेरा मतलब वो होता है कि आपको उसी टाइम मिले चीज़ें, रेदर देन मैं आपको जस्ट ऐसे बता दूं बस आज हो रहा है, ऐसे हो रहा है। तो मंडे से बहुत अच्छे लेवल पे चलेगी। ऐसा नहीं है कि अभी भी आपका लेवल कम है, अभी भी मैं चीज़ें बहुत डिस्कस करता हूँ आप लोगों के साथ, लेकिन एक डिफरेंट तरीके से जो है हम और भी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। मंडे से आपके जो ये सीरीज़ है ये ऐसी चल, चलती चली जाएगी। इसी के अंदर हम क्वेश्चन ऑफ द डे की सीरीज़ भी मैं लेके आऊँगा आपको, और कुछ करंट के रिलेटेड क्वेश्चन भी बीच में डालूंगा, ठीक है, जिससे क्या होगा कि आपकी फुल फ्लैश प्रेपरेशन होती रहेगी जीएस और करंट अफेयर की, नंबर वन। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि मंडे के दिन ही हम जो है शाम में रात को नौ बजे से हम क्लास डिस्कस किया करेंगे, आपकी थियरी की क्लासेस होंगी। सो देखेंगे, आ, मेरे को बहुत बच्चों ने बताया था पॉलिटी करना है, हिस्ट्री करना है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, अभी अभी मत बताना, एंड में बताना, वीडियो के एंड में आ, कमेंट में लिख के कि हाँ आपको कौन सी क्लासेस चाहिए, पॉलिटी की चाहिए, हिस्ट्री की चाहिए, तो उस तरीके से। गाइज एक चीज़ मैं आपको बता दूं प्लीज़, जो है इसमें कमेंट सेक्शन में आप polity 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 history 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 ऐसे कर रहे हैं, उसमें मत बताना, क्योंकि यहाँ पे नहीं आ, मैं एनालाइज कर सकता कि कौन सी मतलब बच्चे चाहते हैं। कमेंट सेक्शन में जब वीडियो खत्म हो जाएगी ना तो मैं कमेंट्स पढ़ता होता हूँ आप लोगों के, जिसमें जितने ज़्यादा कमेंट्स होंगे वो, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने एक सर्वे भी करवाया था टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो उसमें भी काफ़ी बच्चों ने बोला था पॉलिटी, काफ़ी बच्चों ने बोला था हिस्ट्री। जो आप कहेंगे मैं वही चीज़ स्टार्ट करूंगा, स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे उसको, क्लियर। तो चलते हैं आज के इस लेक्चर में, तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर जो जनरल स्टडीज़ का set number six, set number six discuss करेंगे और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपिन गोयल। तो बढ़ते हैं आगे इस लेक्चर में। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं। सारे लेक्चर्स, पीडीएफ वगैरह जितनी भी होती हैं वो मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको यहाँ पे शेयर करता हूँ। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई पेपर, डाउट्स, एनीथिंग, कोई भी आपने मुझे कुछ कहना हो तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, क्लियर।
और स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। आंसर देने की कोशिश आपको पहले से ही करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा जितने आंसर आप देंगे उतना आप लोगों के लिए बेटर होगा। तो स्टार्ट करेंगे, मैं थोड़ा सा साइड पे हो जाऊंगा ताकि आपको पूरा क्वेश्चन अच्छे से दिख जाए। Which of the following two rulers fought the battle near the Kannauj on 17th of May 1540? वैसे इसमें जो डेट लिखी गई है ना 17th मई, पेपर में मुझे तो लगता नहीं आती है ऐसे, बट कोई बात नहीं, हमें 1540 तो हमेशा के लिए याद रखना है। 1540 में जो कन्नौज की लड़ाई हुई थी वो किस में हुई थी? देखिए कन्नौज की जो लड़ाई हुई है इसको हम बिलग्रिम की लड़ाई भी कहा जाता है, बिलग्रिम की लड़ाई भी इसको हम कहते हैं। और ये लड़ाई हुई थी शेरशाह सूरी और हुमायूं की लड़ाई हुई थी और ये एक डिसीजिव बैटल थी। डिसीजिव बैटल का मतलब ये है कि इसमें जब शेरशाह सूरी जीता उसके बाद इसने अपना सुर एम्पायर यहाँ पे स्थापित कर लिया और हुमायूं यानी कि मुगल वंश जो है यहाँ पे कुछ टाइम के लिए खत्म हो गया। 1540 से 55 तक ये जो है हमारे भारत में चला था सुर एम्पायर, यानी कि उस टाइम पे 15 सालों के लिए मुगल एम्पायर जो है आपका कोई भी रूल में नहीं था। क्लियर हो गया आप लोगों को? आंसर नंबर क्या बनेगा? B is the correct answer. Sher Shah Suri और हुमायूं की एक लड़ाई पहले भी हुई है 1539 में, जिसे हम क्या कहते हैं? Battle of Chausa. Battle of Chausa कहा जाता है। इस लड़ाई में भी शेरशाह सूरी जीता था। दोनों के बारे में एक एक दो दो पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। शेरशाह सूरी जो है इसका ओरिजिनल नेम क्या है? फरीद है। इनको जो है शेर खान का टाइटल मिला था। शेर खान का टाइटल इनको किसने दिया था? बाबर खान लोहानी ने दिया था। ये बाबर खान लोहानी कौन है? ये हैं गवर्नर ऑफ बिहार। ये बिहार के क्या थे? गवर्नर थे। क्लियर। और इनका टॉम कहाँ पे है? सासाराम बिहार में इनका टॉम देखने को हमें मिलता है। तो this is again very very important. Clear. Sher Shah Suri का जो टॉम है ये है, और इन्होंने पुराना किला ओल्ड फोर्ट कहाँ पे बनाया था? दिल्ली में बनवाया था। तो this is again very important part. Clear, ये आपको याद रखना है। हुमायूं के बारे में दो तीन चीजें याद क्या करनी है। एक तो बाबर का बेटा है हुमायूं। हुमायूं के ऊपर हुमायूं नामा लिखा गया था। किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने इसको लिखा था, गुलबदन बेगम ने। क्लियर। हुमायूं नामा, हुमायूं हुमायूं के बारे में बात करें, इनकी जो डेथ हुई थी सीढ़ियों से, दीन पना, जो दीन पना की लाइब्रेरी है वहां के वहां से गिर के इनकी डेथ हुई थी और दीन पना की लाइब्रेरी दिल्ली में देखने को आपको मिली थी। क्लियर। हुमायूं के ऊपर अगर हम बात करते हैं आपके दीन पना, ये सब चीजें आपकी ठीक होगी। अगर हम बात करते हैं हुमायूं के ऊपर, एक याद रखना, हुमायूं टॉम कहां पे है? हुमायूं टॉम है दिल्ली में। हुमायूं टॉम कहां पे है? दिल्ली में। और इसको बनवाया किसने था? हाजी बेगम ने इसको बनवाया था। तो this is very important. Haji Begum ने इसको बनवाया था। मलिक मिर्जा गियास, मलिक मिर्जा गियास और सैयद मोहम्मद ने, और सैयद मोहम्मद ने जो है इसको क्या किया था, डिजाइन किया था। तो this is again important one, clear. एक और क्वेश्चन याद करते हैं, हुमायूं टॉम को हम क्या कहते हैं, prototype of Taj Mahal, prototype of Taj Mahal कहा जाता है। क्लियर हो गया आप लोगों को? आप कहेंगे कि सर आपने क्या कर दिया बोर्ड का, ये बोर्ड का हाल क्या कर दिया, पहले सुंदर ज्यादा लग रहा था, अब ये क्या कर दिया आपने, ठीक है। बट मुझे सुंदर इस तरीके से लगता है, ठीक है <laughs> ठीक है। तो हमें इतना सुंदर तो चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप किसकी क्लास में बैठे हैं, डॉक्टर विपिन गोयल की जीएस की क्लास में बैठे हैं, तो इतना सुंदर तो मुझे चाहिए चाहिए, मतलब ये बोर्ड मुझे सुंदर ज्यादा लग रहा है पहले से, ठीक है। <laughs> हाँ बिल्कुल, yes you are my student, okay. चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए जी, ये ये मैंने आपको बता दिया बैटल ऑफ चौसा और बिलग्राम की लड़ाई। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। एक क्वेश्चन देखिए जी फटाफट क्या कहता है। ये जो प्राइस है आपकी फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस जो है, ये कौन शो करता है, मतलब ये कौन देता है, किसके ऊपर, that is the sugar cane के ऊपर ये प्राइस कौन डिसाइड करता है। आपने सुना होगा, आपने एक वर्ड सुना होगा MSP, MSP minimum support price, ठीक है, न्यूनतम जो आपका समर्थन मूल्य होता है वो एमएसपी। एमएसपी क्या होता है, अगर कोई किसान, अगर कोई किसान जो है फसल उगा रहा है, फसल उगा ली उसने और फसल उसकी फेल हो गई, कोई बारिश आ गई, सूखा पड़ गया, कुछ भी, तो एनीथिंग, कुछ भी प्रॉब्लम होती है उस फसल में, तो वो फसल जो है वो सरकार को सीधा बेच सकता है। वो खराब फसल भी सरकार खरीदती है और कौन सी प्राइस के ऊपर, एमएसपी की प्राइस के ऊपर वो खरीदती है। ये एक सपोर्ट होता है गवर्नमेंट की साइड से, और गवर्नमेंट में इसकी प्राइस कौन डिसाइड करता है, CACP, that is commission on agriculture and cost price. ये क्या करते हैं, ये एक डायरेक्शन देते हैं, पॉइंट समझ आया, ये एक डायरेक्शन देते हैं, दैट मींस रिकमेंडेशन देते हैं। लेकिन इस चीज को डिसाइड कौन करता है, cabinet committee, cabinet committee on economic affairs, यानी कि CCEA, cabinet committee on economic affair, इसको क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं। देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझिए क्या बोला है, अप्रूव करना। अप्रूव कौन करता है, सीसीएई करते हैं, लेकिन इसकी रिकमेंडेशन कौन देता है, वो आपका agriculture cost and price commission provide करता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Clear, this is very important. MSP जो होती है ये जो है आपकी 22 फसलों के ऊपर घोषित करी जाती है, और फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस यानी कि एफआरपी ये एक ही फसल के ऊपर घोषित करी जाती है, and that is the sugar cane के ऊपर घोषित करी जाती है। तो इट मींस टोटल हम कह देते हैं कि 23 क्रॉप्स आ जाती हैं इस चीज के अंतर्गत। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, answer number one is the correct one, answer number one. ठीक है, एक चीज आपको मैं बताता हूं, अगर आपसे आपसे पेपर में और भी डिटेल में पूछ लिया, अच्छा ये बताओ कि ये तेईस फसलें जो हैं, टोटल तेईस होगी ना, तो टोटल तेईस फसलों में कौन कौन सी कितनी क्रॉप्स हैं? चौदह आपकी खरीफ क्रॉप आती हैं, ठीक है, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं ताकि आपको लिख दिख जाए और लिख लें आप लोग। छह फसलें आपकी रबी फसलें आती हैं, क्लियर, और दो फसलें जो होती हैं आपकी कमर्शियल क्रॉप्स हैं जिसको सेल परचेज किया जाता है आपका, वाणिज्यिक फसलें होती हैं न, और एक जो है आपकी कौन सी रहेगी, that is sugar cane. Clear, चौदह और छह बीस और दो बाईस और एक आपकी sugar cane, that means twenty three crops के ऊपर ये घोषित करी जाती है। So this is very important one, clear. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा पर्सन जो है गदर पार्टी के साथ लिंक नहीं करता? गदर पार्टी के साथ इनमें से कौन सा पर्सन जो है वो लिंक नहीं करता? बढ़िया, यस बताइए, शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यस, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो यार आप लोग आंसर देने की, जितना आप कोशिश करेंगे तभी इस क्लास का फायदा आपको मिलेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं ही पढ़ाई जा रहा हूं और आप बस ए बी सी करते चले जा रहे हैं, लेकिन आप लोगों को कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा खुद से आंसर देने की। देखिए जी क्या है, which of the following was not related to the not related to the Ghadar party. Ghadar party के साथ कौन सी चीज यहां पे लिंक नहीं करती? देखिए गदर पार्टी की अगर मैं बात करता हूं तो गदर पार्टी को हम और क्या कहते हैं, पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है। पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इस पार्टी को बनाया किसने था? लाला हरदयाल जी ने बनाया था। और कहां पे? अमेरिका में, यूएस में। कहां पे? सैन फ्रांसिस्को इसके हेडक्वार्टर बने थे, सैन फ्रांसिस्को। और सोहन सिंह बाखना, सोहन सिंह बाखना जो हैं ये इसके क्या बने थे? प्रेसिडेंट बने थे। Sohan Singh Bhakna was the president. Clear. Ghadar party का सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि मेरा नाम है गदर, काम है गदर, और मैं जो इंडिया में हम अंग्रेजी राज के दुश्मन हैं, मतलब ब्रिटिशर्स को यहां पे भगाना चाहते हैं। तो गदर पार्टी के साथ इनमें से कौन रिलेट नहीं करता पूछा गया। लाला हरदयाल करते हैं, बरकतुल्ला जी करते हैं, पंडित रामचंद्र करते हैं, लेकिन खुदीराम बोस जो है लिंक नहीं करते। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा डी ऑप्शन। खुदीराम बोस जो है वो लिंक, लिंक करते हैं मुजफ्फरपुर, मुजफ्फ, मुजफ्फर, मुजफ्फर, मुजफ्फरपुर, ठीक है, मुजफ्फरपुर केस के साथ, मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस के साथ जो है आपके संबंधित हैं। आपको याद होगा खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चक्की दो बच्चे थे जिन्होंने किंग्सफोर्ड के ऊपर गोलियां चलाई थी। किंग्सफोर्ड के ऊपर गोलियां नहा लग के वो किसी दो लेडीज की डेथ हो गई थी वहां पे। प्रफुल्ल चक्की ने तो अपने आप को गोली मार ली थी, खुदीराम बोस को पकड़ा गया था और खुदीराम बोस को जो है फांसी हुई थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका D option, that is Khudiram Bose was not related to the Ghadar party. और गदर पार्टी के मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग किसने करी थी, लाला हरदयाल जी ने, क्लियर। और जो आपके बा, ये बाबा सोहन सिंह बाखना जो हैं ये क्या बने थे, आपके प्रेसिडेंट बने थे। और इनके साथ और कौन कौन से रिलेट करते हैं, मौलवी बरकतुल्ला, कांशीराम मरोली, और बाबा केसर सिंह तथगढ़। तो ये पर्सन जो हैं सारे किसके साथ लिंक करते हैं, आपके गदर पार्टी के साथ संबंधित हैं। So all these are very very important points. Clear. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, फटाफट आंसर बताओ। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के रिगार्डिंग इनमें से कौन सा जो कथन है आपका बिल्कुल भी सही नहीं है, नॉट करेक्ट पूछ रहे हैं जी। इनमें से कौन सा जो कथन है वो आपका बिल्कुल भी सही नहीं है। देखिए जी, पहली बात तो किसके ऊपर क्वेश्चन आ रहा है, ये तो फिफ्टीन छोड़ो छोड़ो, फाइनेंस कमीशन के ऊपर आ रहा है। अब बात यह है फाइनेंस कमीशन करता क्या है। फाइनेंस कमीशन का जो आर्टिकल नंबर है, फर्स्ट ऑफ ऑल 280, 280 नंबर आर्टिकल इसका देखने को मिलता है। पांच साल के लिए इसको अपॉइंट करते हैं, राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं, राष्ट्रपति को ही ये रेजिग्नेशन देता है। फाइनेंस कमीशन का काम ये होता है जो भी टैक्स होता है वो आपका सेंटर और स्टेट में डिवाइड करना, ग्रांट्स जो होती हैं और उसको भी डिवाइड करना, सेंटर और स्टेट्स में डिवाइड करना। क्लियर हो गया आप लोगों को। Now the question is fifteenth finance commission के रिगार्डिंग कौन सी चीज सही नहीं है। नंबर वन देखते हैं क्या है। Fifteenth finance commission was constituted by the government of India on November 27, 2017। ये ऑप्शन आपका सही है कि 2017 में इसको बनाया गया था, नंबर वन। दूसरा है mister N K Singh, not M of Singh, it's M K Singh. N K Singh जो हैं इनके प्रेसिडेंट हैं, बिल्कुल एन के सिंह जो हैं हमारे पंद्रहवें आपके फाइनेंस कमीशन के प्रेसिडेंट हैं, ये भी सही है। रिकमेंडेशन जो है फाइनेंस कमीशन की ये पांच साल के लिए है, 2020 से 2025 तक, ये ऑप्शन गलत है। ये 2021 से लेके 2026 तक की आपकी क्या है रिकमेंडेशन दी जाएंगी, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। The commission has been asked asked to submit its report by the 30th October 2020, ये बिल्कुल ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। मतलब इनकी जो रिकमेंडेशन है वो 2020 30 अक्टूबर को पेश करने की बात यहाँ पे करी गई थी। तो दैट मीन्स ऑप्शन कौन सा गलत हुआ, क्योंकि नॉट करेक्ट पूछ रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा। 2021 से 2026 तक की इंप्लीमेंटेशन की बात यहाँ पे करी गई है। फर्स्ट फाइनेंस कमीशन कौन है, दैट इज के सी नियोगी थे, के सी नियोगी, क्लियर। और ये जो है 1951 में बने थे। तो this is very very important one, clear हो गया। और अगर मैंने आपको मैं बताऊं कि सेंटर और स्टेट में टैक्स का विभाजन इन्होंने 41% की बात करी है, तो ये क्वेश्चन भी आता है पेपर में। 41% डिवीजन की बात करी है कि अगर सेंटर के पास 100 रुपया आएगा उसमें 41 रुपए जो हैं स्टेट्स को मिलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following facts are not correct about the vitamins. Vitamin के लिए इनमें से तथ्य जो है आपका कौन सा सही नहीं है, तो देखते हैं क्या। Some vitamin can be in synthesized by the intestinal micro organism, बिल्कुल सही। ई कोलाई बैक्टीरिया जो है विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह जो है हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में बनाते हैं, ये बिल्कुल सही पॉइंट है आपका।
Some vitamin act as a hormones, बिल्कुल सही है, कुछ vitamin act as a hormone करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं विटामिन ई की बात करता हूं, विटामिन ई को हम टोकोफिरोल कहते हैं, टोकोफिरोल, ठीक है, केमिकल नेम है। ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं, सुंदरता वाला विटामिन भी इसको हम कहते हैं, क्लियर। और इसको जो है एंटी स्ट्राइल, एंटी स्ट्राइल हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। मतलब क्या हो गया, जो नपुंसकता होती है किसी भी व्यक्ति के अंतर्गत उसको खत्म करने में ये विटामिन ई आपका हेल्प करता है, तो ये एंटीस्ट्राइल हार्मोन है, ये बिल्कुल सही पॉइंट है। Some vitamin are stored in the body, बिल्कुल सही, जैसे कि ए, डी, ई और के, ये चार के चार क्या हैं, फैट सॉल्युबल विटामिन है। जो हमारे बॉडी में फैट सेल हैं वहां पे जाके ये स्टोर हो जाते हैं, खास करके लीवर में, खास करके लीवर में स्टोर हो जाते हैं, ये भी आपका ऑप्शन सही है। फिर आगे क्या बोला, विटामिन के जो है वो आपका वाटर सॉल्युबल विटामिन है, ये ऑप्शन आपका गलत है, ये ऑप्शन आपका गलत है, इसने नॉट करेक्ट पूछा था, तो आंसर इसमें हम टिक क्या करेंगे, दैट इज डी ऑप्शन बनेगा। फिर ये जो है जैसे ए डी ई के, ये क्या है आपके फैट सॉल्युबल विटामिन, ठीक है। दूसरे कौन से हैं, water soluble vitamin, water soluble vitamin होते हैं बी और सी, विटामिन बी और सी, क्लियर हो गया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, फोर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, क्लियर। विटामिन जो है, विटामिन वर्ड किसने हमें बताया था, vitamin word was given by the Funk, ये भी आपको याद रखना है। Answer number D is the correct answer, answer number D. चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, मजा आ रहा है तुम लोगों को, हैं, समझ आ रहा है? अरे आ रहा ही होगा, मैं इतने अच्छे से पढ़ा रहा हूँ, मैं तरीके से पढ़ा रहा हूँ तो आ ही रहा होगा, हैं। चलो लगाओ पहले इस क्वेश्चन को लगाओ, टिक करो। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। यहाँ पे कुछ राजा हैं, परमेश्वर वर्मन वन, नरसिम्हा वर्मन, नंदी वर्मन और महेंद्र वर्मन। तो बात करते हैं यहाँ पे ये कौन है और क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इसको लगाना है, पहले कौन आए थे, फिर उसके बाद कौन आए थे, उसके बाद कौन आए थे। सो, सबसे पहले जो हैं पर्सन जो आए थे वो आए थे महेंद्र वर्मन वन, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्लियर। महेंद्र वर्मन वन वही है जिन्होंने विचित्र चिता, विचित्र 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 चिता, विचित्र चिता को कंपोज किया था, बुक का नाम है। तो पहले तो बनेंगे महेंद्र वर्मन, तो जाने कि ए और बी में ऑप्शन बनेगा, पहले बनेगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं, उसके बाद आए थे नरसिम्हा वर्मन वन, ये वही राजा हैं जिन्हें हम ममाल कहा जाता है, ममाल, और इसका मतलब क्या होता है, ग्रेट रेसलर, ग्रेट रेसलर, कुश्ती वाले, ठीक है। और इन्होंने महाबलीपुरम, महाबलीपुरम बनाया था, और महाबलीपुरम बनाया था। और जहां पे आपका, जिनको हम सेवन पगोड़ा के नाम से जानते हैं, पांच मोनोलिथिक रॉक पिलर के ऊपर। मोनोलिथिक का मतलब क्या होता है? जो एक ही रॉक है, एक ही रॉक के ऊपर बने हुए हैं। फाइव मोनोलिथिक रॉक पिलर हैं और सात घोड़े वहां पे हमें देखने को मिलते हैं। तो this is very important, seven pagoda इसे कहते हैं। नरसिम्हा वर्मन वन, और इसने हराया था किसको? पुलाकेसिन टू को हराया था। पुलाकेसिन टू चालुक्य वंश का राजा था और इसने टाइटल लिया था वातापी कोंडा का, वातापी कोंडा का, क्योंकि वातापी कैपिटल थी किसकी? चालुक्य वंश की कैपिटल थी। फिर उसके बाद फोर टू बना, यानी कि ए ऑप्शन आपका टिक कर सकते हैं हम फोर टू वन थ्री, बट आगे बढ़ते हैं। परमेश्वर वर्मन वन आए थे और उसके बाद नंदी वर्मन टू आए थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A four two three one, sorry four two one three क्या बनेगा आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, four two one three. This is very very important point, clear. चलिए जी, ये क्वेश्चन लगाइए जी, अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमें टिक करना है मतलब रूलर्स की वाइफ के ऊपर, यानी कि पहला रूलर कौन आया, फिर उसके वाइफ कौन है, ये सब ऊपर क्वेश्चन है। तो वाइफ के ऊपर क्वेश्चन है, इनका पेपर में इस तरीके के क्वेश्चन भी एग्जामिनर डाल देता है। लगता है ये है कि ये लॉजिक कोई भी नहीं था, बट जब डाल ही दिया तो हमें तो पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए जी क्या है, रूलर है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त की वाइफ का नाम है कुमारा देवी, क्लियर, कुमारा देवी। तो ये बनेगा थ्री ऑप्शन। फिर उसके बाद जो है समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त का है दत्ता देवी, ये बनेगा वन। चंद्रगुप्त टू का है कुबेर नागा, ये बनेगा टू। और कुमार गुप्ता का है अनंता देवी, ये बनेगा फोर। तो पहले तो आंसर टिक करो, थ्री वन टू फोर बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, answer number A. But Chandragupta की अगर मैं बात करता हूं, चंद्रगुप्त को गुप्त वंश का रियल फाउंडर कहा जाता है, रियल फाउंडर कहते हैं इसको। This is very important point, clear. और और अदरवाइज अदरवाइज मैंने आपको बताया है गुप्त वंश का संस्थापक वैसे कौन थे? श्री गुप्त थे। लेकिन रियल फाउंडर किसे बोलते हैं? दैट इज गुप्त, चंद्रगुप्त को बोलते हैं, क्योंकि इनके बाद जो है सारा साम्राज्य जो है आगे बढ़ा था। समुद्रगुप्त की बात करें, समुद्रगुप्त को हम नेपोलियन ऑफ इंडिया कहते हैं। वी ए स्मिथ ने इनको बोला था और इनको कविराज के नाम से भी जानते हैं, कविराज के नाम से भी जानते हैं समुद्रगुप्त को। Also very important. Prayag Prashasti inscription, Prayag Prashasti inscription जो है, प्रयाग प्रशस्ति जो अभिलेख है आपका, वो भी किसका है? समुद्रगुप्त के बारे में बताता है। हरिसेन का इंस्क्रिप्शन है ये, हरिसेन का जो है इंस्क्रिप्शन है, अभिलेख है। चंद्रगुप्त टू की अगर मैं बात करता हूं, चंद्रगुप्त टू के टाइम पे पहला चाइनीज पिलग्रिम फाहियान भारत देश में आया था, पहला Chinese pilgrim, clear, number one. Chandragupta two जो अगर मैं बात करूं, iron pillar Mehrauli, iron pillar Mehrauli जो दिल्ली में है, वो भी किसके साथ संबंधित है आपका? चंद्र चंद्रगुप्त टू के साथ संबंधित है, क्लियर। चंद्रगुप्त टू जो है इसको विक्रमादित्य का टाइटल भी है, Vikramaditya, this is very very important one, clear. Kumar Gupta की बात करूं, कुमार गुप्त में मैं सिर्फ एक ही क्वेश्चन याद करवाऊंगा। नालंदा यूनिवर्सिटी बनाई थी इन्होंने। नालंदा यूनिवर्सिटी कहां पे? बिहार में, क्लियर। नालंदा यूनिवर्सिटी को तोड़ के कौन गया था? बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी कौन है ये? Bakhtiyar Khilji commander in chief है, कहां का?
कहां का कमांडर इन चीफ है? जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का कमांडर इन चीफ है। क्लियर? तो ये भी आपको याद रखना है। सो अगेन ये स्लाइड ज्यादा अच्छी लग रही है अभी, ठीक है, यस। <laughs> चलिए जी आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के ऊपर आपको कथन बताना है कि कौन सा आपका कथन जो है वो सही है। फटाफट बताइए। यस, चलिए जी क्वेश्चन नंबर देखिए जी, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बतानी है कि इसमें करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। It computes the it compute price changes in both and goods and services, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि जो सीपीआई इंडेक्स है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, वो क्या है कि कंज्यूमर क्या कंज्यूम कर रहा है, उसके बास्केट में क्या क्या चीजें आती हैं, उस चीज के ऊपर बात करता है। तो ऑब्वियसली बात है गुड्स एंड सर्विसेज के बारे में हमें कंप्यूट होता है, बिल्कुल उसके बारे में जानकारी मिलती है। दूसरा क्वेश्चन है, it is computed by the office of economic adviser department of industrial policy and the promotion, ये गलत है। ये कंप्यूट किसके द्वारा किया जाता है? लेबर ब्यूरो, लेबर ब्यूरो द्वारा जो है इसको कंप्यूट किया जाता है और किसकी मिनिस्ट्री में आता है? लेबर मिनिस्ट्री के अंतर्गत देखने को हमें मिलता है। क्लियर? तो दूसरा ऑप्शन आपका गलत हो गया। क्लियर? लेबर मिनिस्ट्री के अंतर्गत लेबर ब्यूरो द्वारा किया जाता है। It is taken as a measure of the inflation while formulating the monetary policy by RBI. बिल्कुल इसको हम मुद्रा स्फीति यानी कि जो महंगाई के बारे में पता करने के लिए हेल्प करता है और जो मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई बनाती है, मौद्रिक नीति आरबीआई बनाती है, उसके लिए ये एक टूल अपनाया जाता है। ये भी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्लियर? क्योंकि आप एक चीज बताइए, कंज्यूमर कौन है? हम लोग हैं। जो हम चीजें खा रहे हैं हम अपनी बास्केट में लेके आ रहे हैं। अगर सपोज करो कि मैं एक जो है पहले मैं पीता था पेप्सी पीता था, ठीक है, अब वो मेरे को दस रुपए का मिल रहा है, फॉर एग्जांपल छोटी बॉटल के ऊपर बात करते हैं, दस रुपए का मिलता था, ठीक है, जब दस रुपए का मिलता है, अब उस चीज को कंज्यूम ना करके मैं नॉर्मल चीज कंज्यूम करने लग गया, ठीक है। जब मैं सपोज करो कि मैं आ, जो है वीट की रोटी खाता था या कोई और चीज की रोटी खाता था, अब मैं किसी और की खाने लग गया हूं, मतलब आटे की बात कर रहा हूं, तो मैं किसी और आटे की खाने लग गया हूं, तो उससे मेरा बिहेवियर पता लग रहा है, उसमें कंज्यूमर बिहेवियर पता लग रहा है, उसमें मार्केट का बिहेवियर पता लग रहा है, क्योंकि मैं अगर कर रहा हूं तो बाकी लोग भी उसको शिफ्ट कर रहे होंगे। वो क्यों शिफ्ट कर रहे होंगे? अगर वो चीज महंगी है। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि जो कंज्यूमर खा रहा है, जो कंज्यूमर के पास चीजें हैं, उससे हमें पता लगेगा कि हाँ, कि वो कंज्यूम क्या कर रहा है। जब वो कंज्यूम कर रहा है, इसी से हमें पता लगेगा कि वो महंगाई के बारे में भी हमें बताएगा, क्योंकि महंगाई का मतलब यहां पे ये आ जाता है, अगर महंगाई ज्यादा हो रही होगी तो एक जगह से हटके हम दूसरी चीज को कंज्यूम कर रहे होंगे, तो ऑब्वियसली बात है ये मेजर है इन्फ्लेशन के लिए, मुद्रा स्फीति के लिए, और इस चीज को जो है आरबीआई जो है मॉनेटरी पॉलिसी बनाने के लिए यूज करती है। तो मतलब पहला और तीसरा स्टेटमेंट जो है आपका बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन क्या है यहाँ पे? Option number C is the correct answer, one and three is the right one. Clear हो गया आप लोगों को?
जी मंथली बेसिस के ऊपर ये बनता है, बिल्कुल मंथली बेसिस के ऊपर ये बनाया जाता है जी, मंथली बेसिस के ऊपर बनाया जाता है। क्लियर? चलिए जी अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is which of the following is phosphatic biofertilizer. Phosphatic biofertilizer यानी कि जैव उर्वरक कौन है यहाँ पे? बायोफर्टिलाइजर्स वो होते हैं जो कि आपके बैक्टीरियाज हैं जो कि सॉइल के अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन करने में मदद करते हैं। तो इनमें से फॉस्फेटिक बायोफर्टिलाइजर कौन से देखने को आपको मिलते हैं? तो इनमें से जैसे मैं अगर मैं बात करता हूं rhizobium, blue green algae, azolla, vesicular arbuscular mycorrhiza, all these are the nitrogen fixing bacterias. लेकिन यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा है? फॉस्फेटिक बायोफर्टिलाइजर, तो वो कौन है इसमें? Rhizobium. Clear? Answer number A is the correct answer, rhizobium is the correct one. Yes, बिल्कुल सही। ये जो है आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है लेगुमिनस प्लांट्स, जिसमें प्रोटीन कंटेंट बहुत ज्यादा होता है ना, लेगुमिनस प्लांट्स की रूट्स में ये क्या करता है? सिम्बायोटिक एसोसिएशन, सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है, यानी कि दोनों को बेनिफिट होता है उसमें ये बात करता है। सिम्बायोटिक मतलब दोनों का फायदा होगा उस केस में। तो फॉस्फेटिक बायोफर्टिलाइजर कौन है इसमें से? राइजोबियम। आंसर इसमें क्या बनेगा? One is the correct one, answer number one. चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, स्क्रीन के ऊपर देखिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट इज, इनमें से स्वच्छ भारत मिशन के लिए कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल ट्रू देखने को आपको मिलता है, कौन सा कथन बिल्कुल सत्य है? Number one, Swachh Bharat mission focus on the collective behaviour change of the entire community, बिल्कुल सही है। आपने देखा होगा जब स्वच्छ भारत मिशन स्टार्ट हुआ था, स्टार्ट कब हुआ था? 2014 में, और उसके बाद चला कब तक था? 2019 में इसका फेज वन। फेज टू जो स्टार्ट हुआ है 2020-21 से लेके 2024-25 तक जो है आपका चलेगा। तो ये आपका सेकंड वाला पार्ट चलेगा। पॉइंट समझ आया? फेज टू चलेगा आपका। क्लियर हो गया आप लोगों को? ठीक है, अब बात करते हैं, एक चीज बताइए, आपने देखा होगा जब स्वच्छ भारत मिशन स्टार्ट हुआ था तो लोग, आम लोग भी सड़कों पे आ गए थे और सड़कों पे जो है झाड़ू वगैरह लगा रहे थे और उसमें हम भारत को स्वच्छ स्वच्छ करने की बात कर रहे थे। अभी भी कर रहे हैं, अभी भी करते हैं, आगे भी करते रहेंगे। तो इट मीन्स ये क्या है, एक कलेक्टिव बिहेवियर चेंज की बात हो रही है पूरी पॉपुलेशन का। ये ऑप्शन बिल्कुल आपका सही है। Number one is the correct one. For most people open defecation is a part of their regular early morning visit, crop care and socializing. ये गलत हो गया। ये स्टेटमेंट गलत क्यों है? क्योंकि ओपन डिफिकेशन जो है, जैसे कहते हैं ना कि खुले में शौच करना, वैसे तो ओपन डिफिकेशन करना बहुत गलत है, क्योंकि ओपन डिफिकेशन जब करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सनलाइट आती है, गैसेस प्रोड्यूस हो सकती हैं और ऑब्वियसली बात है नुकसानदायक हो सकता है नेचर के लिए, क्योंकि पक्षी वगैरह हैं, खाते हैं कहीं पे भी चीज़ हो और वो चीज़ें जब डंक करके जाएंगे फिर उसके बाद किसी फ्रूट्स के ऊपर बैठेंगे तो उसमें जो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरियाज वगैरह है, उसमें जा सकते हैं और उसमें चेंजेस आएंगे। तो मतलब ओपन डिफिकेशन जो है वो पार्ट है रेगुलर अर्ली मॉर्निंग विजिट्स का। ये कहां पे पॉइंट बन सकता है? पॉइंट समझ आया आप लोगों को? बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। आ, क्यों, कैसे बन सकता है मैं बताता हूं। आपने देखा होगा गांव में, ठीक है, मैं ये नहीं कहूंगा कि गांव में उन्नति नहीं हुई, बट ध्यान से समझना मैं बात क्या कर रहा हूँ। गांव वाले एरियाज में काफ़ी काफ़ी गांव में, ठीक है, जो इवन शहरी एरियाज में भी देखा है, जो शहर के बाहर जो हैं कुछ गांव लगते हैं, आपने देखा होगा। तो क्या करते हैं, ये जो सुबह बंदा उठता है और लोटा लेके जाता है और बाहर खेतों में चला जाता है या कहीं और चला जाता है, रेलवे स्टेशन के ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है वो इस तरीके के काम करते हैं। तो मतलब most of the people early morning visit, मतलब खुले में शौच करना जाना, क्रॉप केयर, और ठीक है वहां पे फसल भी दिखाएंगे, सोशलाइजिंग भी हो जाएगी, एक दूसरे से बात भी कर लेंगे, तो ये सब चीजें होती हैं। बिल्कुल ये सेकंड पॉइंट भी आपका बिल्कुल सही है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C, one and two is the correct answer, one and two is the right one. Clear जी? बिल्कुल होता है <laughs> बिल्कुल होता है, गांव वाले एरियाज में देखने को मिलता है ये चीजें। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। इनको नॉर्थ से साउथ सीक्वेंस में लगाना है। चार मेजर आइलैंड ऑफ जापान, ये आइलैंड है जापान के, तो इसमें आपको लगाना है नॉर्थ से साउथ। तो मैं दिखाता हूं पहले तो आपको ये ऑप्शन। तो यहां पे देखिए जी नॉर्थ से साउथ इस तरीके से हम जा रहे हैं, नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। इट्स कॉल्ड होकिडो पहला, और उसके बाद Honshu, Shikoku, Kyushu and Okinawa. So these are the north to south. ये क्वेश्चन जो है कौन बनेगा करोड़पति में भी आया था, सेम क्वेश्चन आया था, पॉइंट समझ आया। उसमें यह पूछा गया था कि इनमें से जापान का जो आइलैंड है वो कौन सा नहीं है, बट हमने यहां पे पढ़ा Hokkaido is the north most and Okinawa is the south most. Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu and Okinawa. तो यहां पे देख लेते हैं ऑप्शन, यहां पे क्या बनेगा होकिडो, तो यहां पे बी सी और डी में है, उसके बाद होंशु बिल्कुल, फिर शिकोको, फिर क्यूशु एंड ओकिनावा। तो आंसर इसमें क्या बनेगा डी। सो डी ऑप्शन बनेगा correct answer, Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu and Okinawa. तो answer number D is the correct answer. देख लीजिए दोबारा, it's Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu and Okinawa is the correct one. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। बढ़िया, मजा आ रहा है ना तुम्हें, लग रहा है ना पता?
हाँ <laughs> यस, वेरी गुड। और अपने दोस्तों के साथ इस क्लास को शेयर कर दिया करो, ठीक है। मैं कभी नहीं कहता, बट अगेन क्लास नए चैनल पे नए तरीके से चीजें डिस्कस कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है आप लोगों का साथ चाहिए, ठीक है। तो शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो, जो भी अगर आपको अच्छा लगे। नहीं करना लाइक, नहीं करना शेयर, वो भी आपकी मर्जी है, हम आपको फोर्स नहीं करेंगे। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो है इंडिया में इनेक्ट किया गया था कब? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट यानी कि एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने की बात करी गई थी, ये कौन से साल में इसको एक्ट बनाया गया था? That is in the 1986। Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम सुना होगा आप लोगों ने, that is इसके हेडक्वार्टर कहां पे हैं? नैरोबी, कीनिया में इसके हेडक्वार्टर हैं। एनवायरमेंट के संबंधित एक ऑर्गेनाइजेशन है ग्रीन पीस, ग्रीन पीस इसके हेडक्वार्टर कहां पे हैं? एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम नीदरलैंड में, एम्स्टर्डम नीदरलैंड में, क्लियर। और एनवायरमेंट के साथ संबंधित है 5 जून, 5 जून को होता है एनवायरमेंट डे, ये भी आपको याद रखना है। और ये जो एक्ट आया था उस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन थे? That is Rajiv Gandhi, that is Rajiv Gandhi was the prime minister जब ये देखने को आपको मिला था। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर नंबर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। 1986 के अंतर्गत और एक्सटेंड कर दिया गया था पूरे भारत देश में, जिसमें हम इन्वायरमेंट और उसके जो भी मैटर्स हैं उसको प्रोटेक्ट करना, उसको इंप्रूव करना, क्वालिटी बढ़ाना इन्वायरमेंट की और इन्वायरमेंट पोल्यूशन को दूर करना, ये सब चीजें बात करी गई थी। और सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करके प्रॉपर तरीके से लॉ बना के वाटर और एयर एक्ट के साथ संबंधित करके हम पूरे से पूरा तरीके से बचाएंगे, इन्वायरमेंट को हम बचाएंगे। Clear? So this is very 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 important question. Clear? चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए, शाबाश। अगला क्वेश्चन है जी कुछ डेंसिटी के ऊपर क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको लगाना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब अवरोही क्रम में लगाना है, सबसे ज्यादा और उसके बाद सबसे कम पॉपुलेशन वाला जो एरिया है वो लगाना है डेंसिटी के अकॉर्डिंग। हमारे देश की डेंसिटी कितनी है वैसे तो 382% पर स्क्वायर किलोमीटर देखने को मिलती है। और डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब बढ़ते से छोटे क्रम में लगाना है। सबसे ज्यादा जो है बिहार में देखने को मिलती है, फिर वेस्ट बंगाल में, फिर केरला में, फिर उत्तर प्रदेश में हमें डेंसिटी देखने को मिलती है। Clear? Answer number D is the correct answer. और सबसे कम डेंसिटी कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश में। एक स्क्वायर किलोमीटर में सिर्फ 17 लोग आते हैं, 17 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, बिहार में सबसे ज्यादा है 1106 person per square kilometre. Again 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं। Point clear? Yes, answer number D is the correct answer. Bihar, West Bengal, Kerala and Uttar Pradesh. Answer number D is the right one, answer number D. चलिए अगला आंसर बताइए।
अभी हमने पढ़ा था सिम्बायोटिक एसोसिएशन पढ़ा था, ठीक है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन पढ़ा था जिसमें मैंने आपको राइजोबियम के बारे में बताया था कि वो लेगुमिनस प्लांट की रूट्स में रहता है और नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। और ऐसे ही माइकोराइजा जो है एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है जिसमें दोनों का बेनिफिट होता है। ये दोनों कौन है यहाँ पे, इसमें क्या होता है, माइकोराइजा में फंगस जो है वो प्लांट की रूट के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है और वहां पे दोनों का फायदा होता है। फंगस और प्लांट्स की जो आपकी एसोसिएशन है उसे हम क्या कहते हैं, माइकोराइजा। एल्गी और फंगस अगर नेचर में देखने को मिलेंगे तो लाइकन बनता है। तो लाइकन जो है वो सिम्बायोटिक एसोसिएशन है एल्गी और फंगस की। एल्गी की स्टडी को हम क्या कहते हैं, फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, क्लियर। फंगस की स्टडी को हम क्या कहते हैं, mycology. So this is again important one, clear, ये याद रखना है। कौन सा फंगस हम खा सकते हैं, mushroom. Mushroom is the edible fungus, ये याद रखने वाला पार्ट है। तो answer number C is the correct answer. तो यहां पे माइकोराइजा देखिए जी किस तरीके से जो है रूट्स के साथ एसोसिएशन बना के रखता है। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, जस्ट इतना पता होना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए। ग्रीस के बारे में कथन आपको बताना है कि कथन कौन सा सही है इनमें से। ग्रीस के बारे में, यस, ग्रीस के बारे में आपको बताना है कथन इसमें से कौन सा सही है। वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। सभी बच्चे जो हैं बढ़ चढ़ के भाग लेते हैं ना, जब आप आंसर देते हैं तो बहुत मुझे अच्छा लगता है। ए आ रहा है, बी आ रहा है, सी आ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पे गलती कर लो, लेकिन गलती इसका मतलब ये नहीं है कि हम बिना सोचे समझे पढ़े, बिना सोचे समझे बस ए टिक करी आ रहे हैं फिर बी टिक करी आ रहे हैं, ऐसे नहीं करना। क्वेश्चन को समझिए, वर्ड्स को समझिए और उसके बाद आपको टिक करना है। Number one, option number one देखिए जी क्या है, इनमें से कथन आपको सही बताना है, कौन सा करेक्ट है, ठीक है। नंबर वन, जो ग्रीस है उसने कैटरीना सा, it's called Katerina Sakellaropoulou, थोड़ा सा नाम टेढ़ा है, that is Katerina Sakellaropoulou जो है इनको first female president in the country's history माना है, बिल्कुल पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी है। Number one is correct one. Number two, Katerina जो है वो फर्स्ट प्रेसिडेंट बनी है जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग नहीं करती, ये भी आपका ऑप्शन सही है, ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग नहीं करती थी। तो answer number C is the correct answer. Clear. ये है कौन, that is Katerina Sakel, it's called Sakellaropoulou, Katerina Sake Sakellaropoulou, yes, ठीक है। बस आंसर आपको बताना है, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट वन। चलिए जी, इनमें से आपको बताना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पहला कौन बना था, दूसरा कौन सा बना था। ये हमारे भारत दे, देश की क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं, ये रेटिंग्स प्रोवाइड करते हैं या और बताते हैं कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन अच्छे तरीके से काम कर रही है, प्रॉपर तरीके से कर रही है। तो इसमें ऑप्शन देखिए जी क्या है, यस क्रेडिट, ये केयर के बारे में अगर मैं बात करता हूं तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, क्रेडिट रेटिंग It's called credit analysis and research, credit analysis and research limited, ये इसका फुल फॉर्म है। किसका? केयर का फुल फॉर्म है, credit analysis and research limited. ये बना कब था? That is in the 1999, 1999 में ये बना था। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, गलत बोला मैंने? यस और नो बता सकते हैं आप लोग? यस, मैंने गलत बोला था, जानबूझ के बोला था। 1993 में बना था, उन्नीस सौ तिरानवे में बना था। क्लियर? ठीक है यार, मजाक नहीं करूंगा आप लोगों के साथ, मैंने पहले एक, एक बार पहले ही मजाक कर लिया, चलो सही बताऊंगा आपको, 1993, ठीक है। और उसके बाद है ICRA, investment investment information and credit rating agency, investment and information credit rating agency ICRA कब बना था बता सकते हैं आप लोग? यस, 1991। और क्राइसिल कब बना था? Credit rating information service of India limited, बताओ? बिल्कुल 1988। नहीं पता तो कोई बात नहीं, अगर नहीं पता तो यहां से सीख लो, नहीं पता तो यहां से सीख लो। यस, तो अब यहां पे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सबसे पहले बना क्राइसिल, तीसरा, फिर उसके बाद बना इकरा, फिर उसके बाद बना केयर, ये बनेगा 1 3 2 1। कहां पे option? Option number A. So 3 2 1 is the correct answer, 3 2 1 ji. ICRA is the investment information and credit rating agency जो बना था आपका, जो जो बना था इकरा बना था that is in the 1991, और केयर बना था क्रेडिट एनालिसिस एंड रिसर्च जो बना था लिमिटेड बना था 1993, and CRISIL that is credit credit rating information service of India limited बना था आपका 1990, 1988 में बना था। तो answer number 321 is the correct one, 321। Next question is selva forest are characterised by, yes, selva forest जो हैं आपके ये किस चीज के लिए कैटेगराइज किए जाते हैं? एक्चुअली ये जो हैं ये सेल्वा फॉरेस्ट होते हैं tropical evergreen forest, tropical evergreen forest. Tropical evergreen forest का मतलब पता क्या होता है? जहां पे 250 सेंटीमीटर से ज्यादा, 200 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होती है और ये ग्रीन रहते हैं, एवरग्रीन रहते हैं, और इनके ऊपर ऑटम सीजन का यानी कि पतझड़ मौसम का कोई भी इफेक्ट यहां पे देखने को नहीं मिलता। वो होते हैं आपके सेल्वा फॉरेस्ट। अब जब सेल्वा फॉरेस्ट होंगे, एवरग्रीन होंगे, जो इनके पत्ते होंगे वो क्या होंगे? बहुत ज्यादा ब्रॉड होंगे। तो that means they are the broad leaves evergreen forest. Answer number 1 is the correct answer. चौड़ी पत्ती सदाबहार वाले जो वन होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? सेल्वा फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है। तो answer number 1 is the correct correct answer. चौड़ी पत्ती सदाबहार वन को हम कहते हैं दैट इज सेल्वा फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए।
अगला क्वेश्चन इज, अगला क्वेश्चन बताइए, in which of the following cities the centre for social forestry and eco rehabilitation is located in India. मतलब क्या है सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब ये होता है कि अगेन हम लोगों को भगदड़ के जो है बाग लेना है। सोशल मतलब सोसाइटी, सोसाइटी आज आपने देखा होगा, आपने शहरों में देख लो, गांव में देख लो, हर बंदा अपने घर में छोटा सा तो एक बगीचा बनाता है, सोशल फॉरेस्ट्री का पार्ट है। इको रिहेबिलिटेशन का मतलब क्या है, इन्वायरमेंट को रिहेबिलिटेट करना है किसी भी तरीके से। आप घर में ऐसा नहीं कि मैं बाग खोल लो, कई बनाते हैं पूरा एक बाग गार्डन बना ही लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पौधे वगैरह तो लगाने चाहिए और लगाते भी हैं। इससे आपका इन्वायरमेंट जो है रिहेबिलिटेट हो जाएगा, यानी कि इन्वायरमेंट जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसके लिए एक सेंटर बनाया गया है and that centre in the Prayagraj. Answer इसमें क्या बनेगा, B is the correct answer, Prayagraj में बनाया गया है, आंसर नंबर बी। देहरादून में सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं, सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं, clear. Number one, Indian military academy के हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे। Number two, survey of India, Indian military academy, एक और बताना था मैंने आपको यहाँ पे, और किसके हेडक्वार्टर हैं, हाँ forest research institute, forest research institute के भी हेडक्वार्टर यहाँ पे देखने को मिलते हैं, that is in the Dehradun, clear. Forest के बारे में बात करूं, फॉरेस्ट एरिया सबसे ज्यादा कहां पे है, मध्य प्रदेश में। परसेंटेज वाइज कहां पे है, मिजोरम में। So all these are very very important points, clear. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, that is Prayagraj is the correct answer. Prayagraj Allahabad उन्नीस सौ बानवे में बना था, 1992 में बना था। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिए जी, आपने रिसेंट टाइम में बहुत सारे बैंकों का अमेलगमेशन देखने को मिला। अमेलगमेशन का मतलब क्या होता है, एक यानी कि दो बैंक मिलके एक बड़ा बैंक बन रहा है, अमेलगमेशन देखने को आपको मिला। पब्लिक सेक्टर बैंक्स में हमें देखने को मिला और इससे हमें बहुत ज्यादा मल्टीपल गेन्स देखने को आपको मिलते हैं। वो गेन क्या देखने को आपको मिला, number one, economies of scale. Economies of scale का मतलब क्या है, प्रोडक्शन ज्यादा होने लगी, एफिशिएंट तरीके से होने लगी। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? यस, बिल्कुल सही, प्रोडक्शन बिकम जो है एफिशिएंट, ये बिल्कुल सही है ऑप्शन। इकोनॉमी ऑफ स्केल का मतलब ये है। दूसरा ये है improved access to the capital, बिल्कुल बड़ा बैंक है, पैसा इनको एक्सेस मिलने लग गया, दो बैंक मिल गए, एक बहुत बड़ा बैंक बन गया, दोनों के पास पैसा आ रहा था, अब एक जगह के ऊपर पैसा आएगा, ज्यादा से ज्यादा बैंक लोन प्रोवाइड कर सकता होगा, ये भी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है। तीसरा है covering the large geographical area. Geographical area के साथ कोई भी चीज संबंधित यहां पे नहीं है, ज्योग्राफिकल एरिया का कोई लेना देना यहां पे पॉइंट नहीं है, तो तीसरा पॉइंट तक कोई लिंक नहीं है यहां पे। चौथा है बैंक्स ऑफ ग्लोबल साइज, इसका भी कोई लेना देना यहां पे नहीं है। पॉइंट समझ आया है? बिल्कुल है।
बिल्कुल है यार, बिल्कुल है, क्योंकि बड़ा बैंक होगा तो ग्लोबल साइज का होगा और वर्ल्ड के बड़े एरिया को रिप्रेजेंट कर, वर्ल्ड लेवल के ऊपर जो है रिप्रेजेंट करेगा। जैसे एसबीआई एक पूरा बड़ा बैंक है, एसबीआई के अंदर पता नहीं कितनी अमेलगमेशंस होने को देखने को आपको मिली हैं, ठीक है। और एचडीएफसी हो सकता है कल को, और भी बैंक उसमें जो, चलो वो तो प्राइवेट बैंक है, पब्लिक सेक्टर बैंक से भी बहुत सारे जो हैं मर्ज होके बहुत बड़े बड़े बन रहे हैं, जिससे आपका ग्लोबल साइज बैंक हो जाएगा और इससे भी फायदा होगा। सो मतलब क्या हो गया, ये थर्ड पॉइंट गलत है, वन टू फोर आपका सही है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C. One two four is the correct answer, answer number C. Clear हो गया आप लोगों को? Yes, one two four is the correct answer, answer number C is the correct answer, answer number C. Clear? So यहां पे देखिए जी, ये सारे बैंक्स के बारे में बात करी गई थी यहाँ पे। और सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी डॉक्टर विपिन गोयल के नाम से, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई पेपर हो, डाउट्स हो, क्वेश्चन हो, यहाँ पे आप मुझे सेंड कर सकते हैं इसी मेल आईडी के ऊपर। क्लियर? सो गाइज ये था आज के लेक्चर में हमारा session, and that is the set number हमारा सिक्स, सेट नंबर सिक्स, ठीक है। आई होप आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और बहुत सारी वीडियो वीडियोस मैंने जैसे आपको बताया था पाइपलाइन में है। और मंडे से जो है मैं डेली लेक्चर्स के अंतर्गत कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी डाला करूंगा, नंबर वन। दूसरा, थियरी क्लासेस भी मैं स्टार्ट करूंगा आपकी, ठीक है। तो उसमें आपको फायदा ये मिलने वाला है कि आपका एक ओवरऑल अप्रोच मिल जाएगी। आप इंडिया का कोई भी एग्जाम को देख रहे हैं तो आप लोगों को थियरी भी होती चली जाएगी, एमसीक्यूज भी आपके साथ साथ चलते चले जाएंगे। मैराथन क्लासेस भी आपकी प्लान्ड हैं, वो आपको वैसे तो देखने को मिल ही रही हैं, लेकिन आपको पता है जब मैं फॉर्म में आ जाता हूं, ठीक है, तो फिर आपको किस तरीके से पढ़ना पड़ता है। तो बस वो फॉर्म हमारी आने ही वाली है। कहते हैं ना कि टेक ऑफ स्टेज में हम आ चुके हैं, टेक ऑफ करने वाले हैं, जल्दी ही करने वाले हैं, यानी कि मंडे से। मंडे से जो है प्रॉपर तरीके से जो क्लासेस हैं आपकी, थियरी प्लस एमसीक्यूज तो चली चलती चली जाएंगी, इसमें करंट अफेयर के डालूंगा क्वेश्चन, और मैराथन सेशंस बहुत प्लान्ड हैं आपके, बहुत चीज़ें करने वाले हैं, मज़ा आएगा आप लोगों को, बहुत पढ़ के मज़ा आएगा ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है। आई होप आप लोगों को अभी भी मज़ा आ रहा होगा मेरा जो है हमारे नए चैनल के ऊपर PCS Saarthi के ऊपर। अगर आपको अच्छा लगता है और अपने दोस्तों को बताओ, लाइक कर दो क्लासेस को और शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दैट्स इट, ठीक है। तो बढ़ेंगे आगे और देखते हैं अगले क्लासेस में हम क्या डिस्कस करते हैं। तो thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, जय हिंद।